हाई गाईज, वेलकम तु स्टेडी स्किल सक्सिस हर साल काफी सारे स्टूडेंट्स के साथ ऐसा होता है कि उनके एप्लिकेशन फॉर्म में उनसे मिस्टेक हो जाती है और वो मिस्टेक वो करेक्शन विंडो में भी सॉल्व नहीं कर पाते इस साल भी काफी सारे स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ होगा अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तब ही शायद आप ये वीडियो देख रहे है तो उस कंडिशन में हमारे साथ क्या होगा अगर हमसे मिस्टेक हुई है क्या हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा हमारा admit card आएगा या फिर नहीं इसके अलावा किन mistake के कारण हमारा form reject हो सकता है या फिर हमारा admit card नहीं आयागा इसके उपर detail में चर्चा करेंगे वीडियो में एक-एक doubt आपका clear होगा वीडियो को आप last तक जरूर देखिएगा इस वीडियो को मैं शुरू करूँ उससे पहले एक छोटी से information देना चाहूँगा देखिए यार हमारे पास अब last के 20-25 दिन है और इन 20-25 दिनों में study करने के लिए हमारा book selection है वो जो है वो perfect होना चाहिए तो इसी को ध्यान में रखते हुए एजुका जोन आपके लिए last days के लिए best books लेके आया है जो कि आपको bio physics and chemistry तीनों subject की मिल जाएगी as per ncrt है class 11th और 12th और इसमें आपको last 35 year के chapter wise topic wise solution जो है वो मिल जाते हैं ठीक है 100% updated है इन books की थोड़ी detail में आपको दिखा देता हूँ books को जैसे ही आप शुरू करोगे आपको यहाँ पर syllabus मिल जाएगा syllabus के अलावा chapter wise आपका detailed syllabus मिल जाएगा कि क्या आपको पढ़ना है इसके अलावा अगर chapter में देखें तो आपको इस type के कुछ questions मिल जाएगे जो की आपके topic wise divided है और year भी लिखा हुआ है कि किस year में यह जो question है हमसे पूछे गए है जैसे ही आप questions को complete करेंगे last में आपको यहाँ पर इनके answer भी मिल जाएगे answer के साथ साथ आपको इन answer के detailing भी मिल जाएगी ठीक है देख सकते हैं आप पूरा का पूरा detail में आपको यह जो चीज़े है वो मिल जाएगी तो एक well planned आपके last days के लिए यह books को बनाया गया है इन books को अगर आप लेना चाते हैं तो description में इन books का link है वहां से directly आप इन books को जो है वो buy कर सकती है ठीक है अब चलते हैं आज के हमारे topic पर देखिए आपके form में तीन तरह के column होते हैं सबसे पहले basic details दूसरा आपके document upload तीसरा आपका fee payment basic details में हम क्या बढ़ते हैं हमारा नाम, father name, mother name, date of birth, gender इसके अलावा कुछ basic details जैसे की nationality बगेरा हो गया paper का medium हो गया ये वो इन details में अगर आपसे कोई भी दिक्कत हुई है यानि कि नाम में अगर जैसे मेरा नाम पवन है और मैंने पवन की जगा पवन कुमार लिख दिया है या फिर मेरे father name में मैंने कुछ mistake कर दी, mother name में mistake कर दी, date of birth में मैंने mistake कर दी तो आपका form reject नहीं होगा, आपका admit card आपके पास आएगा इन details को हम सही कैसे करेंगी वो मैं बात में बताऊंगा second आपका आता है document upload, document upload में हम क्या करते हैं हमारा photo, thumb impression, signature, certificate यही सब तो upload करते हैं इनको upload करने में दिक्कत हुई है, तो भी कोई problem नहीं है आपका form reject नहीं होगा, आपका admit card आपको मिलेगा हाँ, अगर आपने तीसरे point, fee payment में कोई भी mistake की है तो आपका form जो है, वो incomplete माना जाएगा यानि कि आपका form जो है, वो reject माना जाएगा उस condition में आपका admit card आपको जो है, वो देखने को नहीं मिलेगा अगर आपने fee payment नहीं की है, तो इन तीन points में अगर last वाला point complete नहीं है या फिर उसमें कुछ गलती हुई है, तो आपका form reject हो जाएगा, fee payment कैसे पता लगे, तो जैसे ही आप इसमें payment करते हैं, जैसे ही आप इसमें payment करते हैं तो इसका confirmation page आपको जो है, वो confirmation page आपके पास अगर आपको मिला है, तो आपकी payment हुई है, otherwise आपकी payment नहीं हुई, अब देखो, basic details में हमने गलती की, हमारा application form reject नहीं हुआ, हमारा admit card आगया, हमने exam भी दे दिया, अब बारी आती है admission की, ठीक है, देखो admission time में आपका जो application form है न, ठीक है, आपका application form का, आपके college admission के साथ कोई भी लेना देना नहीं है, आपके application form का, आपके college admission के साथ कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि जब आप admission लेने जाते हैं, तब आपसे fresh, आपकी basic details जो है मागी जाती है, तो वहाँ पर आपने जो भी mistakes की है उन मिस्टेक को आप cover कर लीजेगा basic details को सही से आप फड़ दीजे लेकिंग अगर आपने नाम में mistake की है क्योंकि यहाँ पर आपकी जो application आपने form भरा है उससे क्या आएगा उससे आएगा admit card और आपके admit card को ही आपके admission के time दिया जाएगा admit card से आपका roll number और आपके name को pick किया जाएगा name में अगर आपकी mistake है तो आप एक affidavit बनवा लीजेगा affidavit में वकील लिख देगा कि यह पवन जैसे मेरा नाम था कि पवन ही पवन को मार है और मैं इसको सत्याफित करता हूँ इतना हो जाएगा यह affidavit आप admission के time जमा करवा दीजेगा आपकी problem solve होगी तो इतना सा काम आपको करना है अगर आपके application form में fee payment के अलावा fees pay करने के अलावा कोई भी mistake हुई है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है आप अपनी study पर ध्यान दीजिए आपका form reject नहीं होगा आपका admit card आएगा और आप exam भी जो आपका question रह जाता है या फिर query रह जाती है तो आप comment section में comment करके बता सकते हैं बाकी ऐसी ही videos आगे भी आपको मिलती रहेगी टेलिग्राम भी आप join कर सकते हैं चैनल को subscribe करके bell icon को जुरूर प्रेस कर लीजेगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए good luck and have a nice day